अब अपने को यह डिजाइन करना है इसके लिए मिले को एक तो इस्टेच्यू आफ लिबर्टी की फोटो चाहिए ठीक है इस्टेच्यू आफ लिबर्टी यह डाला इमेजेस पे गए यह आगई इमेजेस ठीक है आप एक तो यह इमेज आ गई और आप इसको एक सेलेक्शन करके के वो खरोगे है ना सलेक करो एक मिशीद नहीं करना थे मैं क्या करूं आप सब्सक्रो मिलेगा मिलें फक्लीक करक्त अपने को यह-ब अपने यहाँ पर अपना एंगल डिसाइड करना है आपको किस एंगल में चाहिए तो हम उस एंगल के अकॉर्डिंग इसको देखेंगे कैसे एंगल वाली फोटो अपने कुछ यह अपने कुछ यह बिल्कुल आई लेवल के आसपास को दिखें यह नीचे है नीचे नीचे यह भी नी बॉइ बोट में हैं डॉट के साथ में हैं इसका कीवर्ड मैं क्या बना सकता हूं कि बॉइ विद डॉट इन बोट ऐसा करते हैं तो देखो कुछ कुछ मिला क्योंकि सिमिलर चीज नहीं मिलेगी क्योंकि जो भी एडिट करते हैं मौस्टी लोग वो अपने खुद की फोटो लेके फिर एडिट करते हैं क्यों क्योंकि उस एंगल में जैसे आपको करना है तो हमेशा तो पॉसिबल यह ना कि उस एंगल में आपको फोटो मिल जाईगी जरूर जरूर आपको खुद को फोटो खेंचनी पड़ती है ठीक है अब देखो अपने को वैसी तो कोई फोटो नहीं मिल रही है देखा जाए तो हम इस से काम चलाते है इस वाली फोटो से ठीक है यह फोटो मेरे को थोड़ी सिमिलर और थोड़ी सेम सी लग रही है इसको यूज करते हुआ यह तो बहुत चोटी हो गया देखा लेखना न साथ सो वाए चार सो नहीं बहुत चोटी हो गई फोटो भी सही क्वालीटी में बढ़ी हो तो जादा बढ़ी हो यह कैसी है यह आट सो पांज सो है इसको भी ले सकते हैं अपन चलो तो अब जैसे हमने ये फोटो ली इसको मैं सेव कर लूँ अपने डेक्स्टाप पे ये मैंने किया डेक्स्टाप पे इसको सेव कर लिया चलो इस पे हमने बोला ये फोटो फिर हमने बोला ये फोटो हम ये लेते हैं ठीक है इसको हम सेव कर लेते हैं एक ये फोटो और क्या थे था अपने को इसका है यह तो हम इसमें अब लेते हैं कि अबू क्लाउड्स वाल पेपर अच्छे साइच की मिलेते हैं को ऐसा ही कुछ चाहिए अपने को इसमें हम लें अब देखें कि जो अच्छी फोटो हमको लगेगी लैवल वाली उसको हम उसमें यूज़ करेंगी अब देखो यह कैसा मैनुपलेशन नहीं तो है देखो यह वाल पेपर बनाँगो यह भी मैनुपलेशन सब चीज़े ऐसे बनी भी सीज़ें उपर देखते हूं पर एक दो फोटो थी इसको हम जैसे यह वाली फोटो है न यह उसी के अकॉर्डिंग मैच लग रही है अपने को है न ऐसा लग रहा है कि वैसी हूँ आयर वैसी फोटो ही तो थेखो विल गई अपने को अपने को मिल चुकी है अजी शर आप लू देखो हम थोड़ा थे इमेज मैनुपलेशन का काम कर रहे हैं अभी को कि अजी सर इसमें अमने किया किया है हमको ऐसी फोटो बनानी दिख रही है आपको यह वाली इधर यह इसके लिए हमने इसकी इमेज डाउनूड करिए स्टेश्य ओफ लिबर्टी एक हमने यहां पर मैं इस वाली फाइल को तो कर रहा हूं अब मेर को यहां पर जो मैंने डाउनूड करा है कि यह क्लाउड वाली फोटो यह मैंने यहां डाल दी ठीक है कि मेन इमेज साइस तो इसकी होगी ना क्योंकि इस पर रखना है अब इस पर अपनी दोनों इमेजिस यह दोनों हमने यहां फुट कर दी यह आ गई और यह आ गई चलो यह अपना काम हो गया पहले हम इसको सैट करेंगे हम इसको कहाा रखा-जाय तो मैं इसकी साइस थोड़ी छोटी कर रहा हूं क्योंकि थोड़ी पीच्छeten और बड़ी है च्छटा कर रहा और उसको यहां फ्लेस कर दी अर्मोड इस जके के आसपार फ्लेस करने के बाद में मैंने इसको डॉप्लीकेट कर लिया कि मेरे को यह बाद में भी same setting पर यूज में आ सकती है क्योंकि अभी इसमें editing हो गए रहा और करेंगे मैंने इसको हाइड कर दिया एक कॉपी गोई इसमें मैंने लिख भी दिया कि और इजिनल ठीक है फिर हमारे पास एक ये फोटो है इसको हम मैं थोड़ा सा इसको transparent करूँ एक तो यहां से opacity down जिससे कि मैं देख पाऊं कि मैं इसको छोटा करके कहां रख रहा हूँ तो ये मेंजे set मिले इसको मेरे को almost यहां वाले clouds पे रखना है इसको यह इधा है ठीक है यह हो गया opacity मैंने बढ़ा दी इसको मैंने duplicate कर लिया और उपर रख लिया इसको hide कर दिया अब इसमें मेरे को direct काम करना है दोनों फोटो को आप कर दोगे restries क्योंकि आपको editing कर दोगे restries करने के बद पहले हम in वाली photo में आते है इसमें अपने को क्या करना है एक तो सीधे सीधे अपने को तो कि बोट पानी reflection नहीं तो दिखेगा नहीं अपने को नीचे में तो इसको आप तुरंट रभाव से हटा दो ये लो ये ये क्लिक करके delete ठीक है अब थोड़े ध्यान से हम इन वाले areas को भी हटाएंगे फोटो के quality सही नहीं है इसकी बहुत छोटी फोटो है सरी छोटी इसलिए वाइबेट हो रही गया हाँ इसलिए हो रही है बहुत छोटी फोटो है रेजलेशन के साथ के ये और इनका ये चप्पू भी रख है इनके साथ में तो हम चप्पू को भी ले लेंगे अच्छा वो तो फिश का वो लगरा चप्पू ये वाला है बभरो जी क्या क्या काम कर लिया आपने इन दिनों में कुछ नहीं सर जो थाजर बूल गया पुरानी क्लास है मैंने आपको सेंड कर रही थी उनको चेक कर आगया आपने वह तोड़ा तोड़ा कर रहा हूं सर तो देखो ये सेलेक्शन हो गया इतना मैंने इसको डिलीट कर दिया आगे ची समझ में इतनी इतनी हमने रग दिया यह अपनी प्लेसिंग हो चुकी है कि हमको इनको प्लेस करना वट अभी क्लाउड के उपर है तो बीच-बीच में क्लाउड भी दिखेंगे इसमें ये क्लाउड के बीच में से निकल रही है तो हमने थोड़ी सी इसकी opacity डाउन करी पीछे वाले cloud देखने के लिए और इस image पर हमने eraser लिया right-click करके swap page वाला लिया और इसका size थोड़ा छोटा की कोई problem इसमें? नहीं sir अब हमने इस layer पर आ गए और इसको मैं erase करता हूं कि ये वाला cloud इतना है तो मैं इसको इतना erase कर दिया कर सकते हैं ये आराम से? ये कर दिया फिर इधर हम आ गए और अब हमने ये हां से ये कर दिया कोई problem इसमें? नहीं sir अब मैं इसकी opacity full करके check करता हूं कि क्या रहा अब ये देखो दिखने में ऐसे पूरा blood सा लग रहा है तो कि यार ये cut काट के डाल दिया क्या है न? अब थोड़ा सा और neutral effect देने के लिए मैं थोड़ा सा eraser को बढ़ा कर रहा हूं और हलका अलका उसको erase करूंगा तो वो match होता हूँ लगे ये देखो ठीक है? अब देखो अब हो गया हो match हो गया न? इसी तरीके से हम आते हैं इस पे कि ये boat पे है सेम हम यहां गए और यहां भी हम अब हम थोड़ा थोड़ा इसको erase कर दो जो ये लगे कि ये अंदर है boat clouds के इतना इतना part clouds में आ रहा है देखो क्योंकि यहां पे direct patch तो है नहीं cloud दूटा यह देखो हो गया है अब? दूख स्री चीज़ इसमें सबसे अच्छी चीज़ ये रही है किसमत से कि ये वाली फोटो और ये वाली फोटो दोनों के अंदर sunlight इसी एंगल से आ रही है और पीछे जो अपना वाल पेफर है उसमें भी sunlight उसी एंगल से आ रही है देखो है ना? तो ये और थोड़ा अपने को neutral वो दे रहा है सीज़ कि हाँ यारी तो और अच्छल है ये अपने को बता तो हम इस तरीके से ऐसे image और कुछ भी create कर सकते हैं कुछ भी लगाना हूँ आपको जैसे देखो हम एक बार मैं कुछ थर्च करूँ यहां पर कुल्टन केट ब्रिज पिएंजी ये रहा पिएंजी में ये मैंने लिया ये गया इसको save किया यहां गए इसको लिया यहां रखा ठीक है अब मेरे को इसको दिखाना है कि यहां से थोड़ा सा ये बार निकल रहा है clouds के बीच में है ना इतना सा मैंने इसको यहां रखा अब मैं only इसको erase करूँगा तो मैं इसके copy नहीं कर जाओं भी directly erase करूँगा अब देको यहां से दोनों लगरी strings क्यों अंदर चले गई माता जी के उपर से भी अपने को strings अठानी पड़ेगी यहां यहां थोड़ी से रख देते हैं इनको और यहां से अठा देते हैं अब लग रही है कि पीछे चलेगी उनके और यहां भी इनके इस star के उपर से color हटाना है बस वो पीछे white में देखें तो देखो हलका सा लग रहा है कि वो पीछे से जा दी है तो अपने को इन detailing पे भी ध्यान देना होगा अब यह देखो बन गया अब आप चाहे हैं आएफिल टावल लगा दो वो बन जाएगा कुछी बना लो अब यह एक तरीका था या एक चीज कर दिया हमने ऐसे आप अपनी क्रेटी लगा कि कुछी भी करो किसी भी तरीके की मैनिपलेशन कर सकते हो आप और मोशली चीजों में बस ऐसी ही चीजे काम आती है सेलेक्शन कर दिया डिलेट कर दिया कितना रखना है कितना हटाना है कितना शो करना है बस यही चीजों की मोशली दिया काम है कि यहीं है बना दूसरे चीज अभी जब आप इस षेट को देख रहे हैं गोल्डन गेट जो बीज है यह भी औरीजनल वालानी तूडी में बना वह हमने 2D फोटो डाउनोड करी ए इस आर्ट बनाऊ है इसका देखो यह बाली फोटो देखरी है देखरी है यह नहीं देखरी है यह देखो दिख रहा है अब अब ये देखें अब यहां यह तेखेंगि इन्य का आपजाशन और कर सब्सक्राइशन प्रिक कर पर घ्रफिक unfortunate इस यहां रहा है पूरा वोटर है बट बारिकी के दिया ना होगा बिल्कुल दियान देना होगा क्योंकि जो है जो हमने इसमें डिटेलिंग के चीजे करी कि हां इतना लेकिन फिर आप जब देखोगे ना तो लगेगा निकिया रही सही फो तो नहीं कुछ ना उच्छ गडबड तो है लेकिन जिसको पता होगा वो बता देगा क्या गडबड है है ना लेकिन जिसको पता है